नमस्कार दोस्तों, आज के टाइम में क्रेडिट कार्ड काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुका है, लेकिन सबसे ज्यादा जो क्रेडिट कार्ड पॉपुलर है वो वो कार्ड है जिन पर ना तो कोई ज्वाइनिंग फीस लगती है ना ही कोई एनुअल फीस लगती है, यानी कि जो एल टी एफ होते हैं, lifetime free credit card. तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे 20 क्रेडिट कार्ड के बारे में बताऊंगा जो लाइफ टाइम फ्री है। इनमें से कुछ कार्ड ऐसे हैं जो लाइफ टाइम फ्री है, इजीली मिल जाते हैं और अनसिक्योर्ड कार्ड है। कुछ ऐसे कार्ड के बारे में बताऊंगा जो आपको एफडी के अगेंस्ट ही मिलते हैं लेकिन लाइफ टाइम फ्री रहते हैं, और कुछ ऐसे कार्ड के बारे में बताऊंगा जो भी लाइफ टाइम फ्री है लेकिन वो एक रुपे कार्ड है जिनको आप यूपीआई से कनेक्ट करके Upi Payment पर भी जो है रिवॉर्ड ले सकते हैं। और कुछ ऐसे भी कार्ड के बारे में बताऊंगा जिन पर वैसे तो ज्वाइनिंग फीस भी है, एनुअल फीस भी है, लेकिन वो मोस्टली ऑफर के साथ आपको लाइफ टाइम फ्री ही मिल जाते हैं। तो टोटल बेस्ट जो 20 lifetime free credit card आपको मिल सकते हैं उनके बारे में पूरी जानकारी दूंगा, पूरी वीडियो डिटेल में होने वाली है, तो वीडियो थोड़ी बड़ी हो सकती है लेकिन इंफॉर्मेशन आपको सही और सटीक मिलेगी। तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मनी रिलेटेड कंटेंट मैं इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूं। यहाँ पे मैं एक चीज आपको क्लियर कर देता हूं कि जो नंबर 1 से लेकर नंबर 20 तक मैंने जो नंबर बांटे हैं उसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि जो नंबर 1 पर है वो बहुत बेस्ट कार्ड है और जो नंबर 20 पर है वो कार्ड उतना बेस्ट नहीं है, लेकिन मुझे कोई ना कोई नंबर देना था इसलिए मैंने बताया, बाकी हर कार्ड के अपने अपने बेनिफिट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं नंबर 1 क्रेडिट कार्ड से। ये क्रेडिट कार्ड बहुत पॉपुलर है, इसका नाम है अमेजोन पे आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड, या फिर यूं कह सकते हैं ICICI bank Amazon pay credit card. कुल मिला के नाम से ही समझ गए होंगे आप, अमेजोन पे के साथ आईसीआईसीआई बैंक ने को ब्रांडेड करके ये कार्ड निकाला है। ये कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है। इस कार्ड की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप एक अमेजन के प्राइम मेंबर हैं और आप अमेजन पे शॉपिंग करते हैं तो आपको अनलिमिटेड 5% का यहाँ पे कैशबैक देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप मान लीजिए आप नॉन प्राइम कस्टमर है, आप अमेजन पे प्राइम मेंबर नहीं है, तो भी आपको 3% का कैशबैक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो अमेजोन पे के पार्टनर मर्चेंट है उनसे आप फ्लाइट बुक करते हैं या कोई भी बुक करते हैं, ट्रैवल बुक करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वहां भी आपको 2% का कैशबैक देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा भी आप इसको कोई अदर ट्रांजेक्शन के लिए यूज करते हैं, वहां भी आपको 1% का जो है कैशबैक देखने को मिल जाता है। अगर आप इससे फ्यूल भर जाते हैं तो भैया फ्यूल सरचार्ज वेवर भी आपको 1% का मिल जाता है। बस इसमें एक ही कमी है कि इसके अंदर आपको कोई भी एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस नहीं मिलता, बट लाइफ टाइम फ्री में ये कार्ड काफी बेस्ट है मेरी नजर में, और ये जल्दी अप्रूव भी हो जाता है। नेक्स्ट 2 नंबर पर जो हमारा क्रेडिट कार्ड है ये भी आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से आता है, जिसका नाम है ICICI platinum chip credit card. ये कार्ड भी लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन अगर मान लीजिए आप 100 रुपए स्पेंड करते हैं यूटिलिटीज पर और इंश्योरेंस पर तो आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है, और अगर रिटेल परचेज पर आप इसे खर्च करते हैं तो 100 रुपए आप स्पेंड करने पर आपको 2 रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाते हैं। इसके अलावा इनकी जो पार्टनर रेस्टोरेंट है वो 2500 से भी ज़्यादा है, वहां भी आपको 15% का जो है कैशबैक या डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ भी आपको 1% का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाएगा और ट्रैवल और मूवी वाउचर के बेनिफिट्स भी आपको इस कार्ड के साथ देखने को मिलेंगे। तो ये कार्ड भी काफी सही है। अगला जो हमारा कार्ड है नंबर थ्री पर, ये कार्ड भी काफी बढ़िया है और लाइफ टाइम फ्री है। इसका नाम है फेडरल बैंक स्कैपिया क्रेडिट कार्ड और ये फेडरल बैंक के साथ को ब्रांडेड करके आता है। इसमें मोबाइल ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको वीडियो केवाईसी करनी होती है और वहीं से ही आपका जो कार्ड है वो वर्चुअली हाथों हाथ जनरेट हो जाता है और कुछ दिन के बाद जो फिजिकल कार्ड है वो भी आपके घर भेज दिया जाता है। ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन इस कार्ड में आपको काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं। बेनिफिट की अगर बात करें तो इसमें एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें कोई भी फॉरेक्स मार्कअप नहीं लगता, जीरो फॉरेक्स मार्कअप है। और अगर आप लास्ट मंथ पाँच हज़ार रुपये स्पेंड कर देते हैं तो आपको unlimited domestic airport lounge access भी मिल जाता है। इसके अलावा इनकी जो स्कैपिया ऐप है वहां पे अगर आप कोई फ्लाइट बुक करते हैं, होटल बुक करते हैं तो आप सौ रुपये स्पेंड करेंगे आपको ट्वेंटी कॉइन्स मिलेंगे। इसके अलावा कहीं और यूज इसको करेंगे, हंड्रेड रुपीज स्पेंड करेंगे तो आपको यहाँ पे टेन स्कैपिया कॉइन्स मिलेंगे। वैल्यू की अगर बात करें तो जो पांच स्कैपिया कॉइन्स है उनकी प्राइस एक रुपए होती है, यानी कि उनकी जो वैल्यू है वो एक रुपया होती है। तो ये कार्ड भी बहुत सही कार्ड है। अगला जो कार्ड है ये आईडीएफसी बैंक की तरफ से आता है, इसको मैंने चौथे नंबर पर रखा है। इसका नाम है IDFC first millennia credit card. ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन यहाँ पे जो रिवॉर्ड पॉइंट है वो काफी बढ़िया है। देखिए, अगर आप एक मंथ में बीस हजार रुपए से कम स्पेंड करते हैं तो आप जब ऑनलाइन इसे यूज करेंगे तो आपको सिक्स एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाते हैं और अगर ऑफलाइन इसे यूज करेंगे तो थ्री एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाते हैं। लेकिन अगर एक मंथ में आप बीस हजार रुपए से ज्यादा स्पेंड कर देते हैं तो फिर आपको जो पॉइंट मिलते हैं वो टेन एक्स मिलते हैं और जो अपने बर्थडे पे आप स्पेंड करते हैं उस पर भी आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आप पेटीएम ऐप से मूवी टिकट बुक करते हैं वहां भी आपको अप टू ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे इनके जो पार्टनर रेस्टोरेंट है वो भी पंद्रह सौ से ज्यादा है, अगर वहां पे आप कार्ड का यूज करेंगे तो अप टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा काफी सारे मर्चेंट ऑफर भी आपको इस कार्ड पे मिल जाते हैं। हेल्थ और वेलनेस अगर आप वहां पे यूज करेंगे, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पे, वहां भी आपको अप टू फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इस कार्ड के साथ बहुत सारे फीचर और भी मिलते हैं, लेकिन एक और फीचर है जो मुझे काफी बढ़िया लगता है। इसमें पर्सनल एक्सीडेंट जो कवर होता है वो भी आपको दो लाख रुपए तक मिल जाता है। तो ये कार्ड भी काफी बढ़िया है, लाइफ टाइम फ्री है। अब नेक्स्ट जो हमारा कार्ड है इसको मैंने पांचवें नंबर पर रखा है, ये भी आईडीएफसी बैंक की तरफ से आता है। इसका नाम है IDFC first select credit card. इस कार्ड की अगर बात करें तो ये भी लाइफ टाइम फ्री कार्ड है और इसके भी फीचर काफी बढ़िया है। जैसे अगर बात करें इस कार्ड की तो यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने कार्ड लिया, कार्ड आपको इशू हो गया नाइन्टी डेज के अंदर अगर आप पंद्रह हजार रुपए स्पेंड कर देते तो आपको पांच सौ रुपए का वाउचर मिल जाता है।
और अगर मान लीजिए कोई ईएमआई भी बनवा लेते हैं तो भी आपको फाइव परसेंट का यहाँ पे जो है कैशबैक या डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा रिवॉर्ड पॉइंट की बात करें तो इसके रिवॉर्ड पॉइंट भी काफी अच्छे हैं। अगर आप पच्चीस हजार रुपए से कम एक मंथ में स्पेंड करते हैं तो आपको ऑनलाइन शॉपिंग पर मिलेंगे सिक्स एक्स रिवॉर्ड और ऑफलाइन पे मिलेंगे थ्री एक्स रिवॉर्ड। वहीं अगर आप पच्चीस हजार रुपए से ज्यादा का बिल बना देते हैं मंथ में तो फिर आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे और अगर बर्थडे वाले दिन आप स्पेंड करते हैं तो भी आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। वहीं अगर लाउंज एक्सेस की बात करें तो आपको डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस मिलते हैं चार और भाई साहब रेलवे लाउंज एक्सेस भी आपको चार ही मिल जाते हैं। अगर फोरेक्स मार्कअप की बात करें तो फोरेक्स मार्कअप इस पे लगता है लेकिन लो है, 1.99% का फोरेक्स मार्कअप यहाँ पे लिया जाता है। तो मेरे हिसाब से लाइफ टाइम फ्री के हिसाब से ये कार्ड काफी बढ़िया है और इसके अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स इस कार्ड के साथ आपको मिल जाते हैं। अगला जो मैंने कार्ड सिक्स नंबर पे रखा है ये भी आईडीएफसी बैंक की तरफ से ही आता है और इसका नाम है IDFC first classic credit card. इस कार्ड को अगर बात करें रिवॉर्ड पॉइंट की तो यहाँ पे भी सिंपल सा सिस्टम है। अगर आप बीस हजार रुपए से मंथ में कम स्पेंड करेंगे तो आपको यहाँ पे जो पॉइंट मिलेंगे ऑनलाइन स्पेंड पे मिलेंगे आपको सिक्स एक्स रिवॉर्ड पॉइंट और आपको ऑफलाइन पे मिलेंगे थ्री एक्स रिवॉर्ड पॉइंट। वहीं बीस हजार से ज्यादा स्पेंड कर देंगे तो ये रिवॉर्ड पॉइंट आपको टेन एक्स मिलेंगे और अपने बर्थडे पे अगर यूज करोगे तो भी आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। ये कार्ड भी लाइफ टाइम फ्री मिलता है। अगर इस कार्ड को यूज करके आप मूवी टिकट बाय करते हैं तो आपको मंथली 25% का डिस्काउंट मिलेगा, वो अप टू हंड्रेड रुपीज ही हो सकता है एक मंथ के अंदर। इसके अलावा आपको क्वार्टरली चार रेलवे लाउंज एक्सेस भी मिल जाते हैं और वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिल जाता है। अगर आपने पिछले मंथ में एक भी ट्रांजैक्शन इस कार्ड से किया है तो आपको पर्सनल एक्सीडेंटल कवर भी दो लाख रुपए तक का मिल जाएगा। और अगर ये कार्ड आपका खो जाता है, कुछ भी खराब हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, तो भी आपको पच्चीस हजार रुपए तक की जो है लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटीज यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा भी इस कार्ड के साथ बहुत सारे फीचर आते हैं, तो लाइफ टाइम फ्री के हिसाब से ये कार्ड भी काफी सही है। अगला जो सेवन नंबर का Credit Card है ये मेरा फेवरेट Credit Card है। ये भी आईडीएफसी बैंक की तरफ से आता है। इसका नाम है IDFC first bank wealth credit card. अब वैसे तो ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन भाई साहब जो इसके फीचर है ना वो प्रीमियम है। इसमें अगर रिवॉर्ड पॉइंट की बात करते हैं, सबसे पहले आप अगर तीस हजार रुपए से कम स्पेंड करते हैं तो ऑनलाइन स्पेंडिंग पे आपको मिलेगा सिक्स एक्स रिवॉर्ड और ऑफलाइन पे मिलेंगे थ्री एक्स रिवॉर्ड। वहीं तीस हजार से ज्यादा करते हैं तो टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे और बर्थडे के दिन को स्पेंड करते हैं तो वहां पे भी आपको टेन एक्स रिवॉर्ड मिल जाएंगे। एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस की बात करें तो क्वार्टरली आपको चार डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस मिलते हैं और चार ही इंटरनेशनल मिलते हैं। शर्त यह है कि आपकी जो मंथली स्पेंडिंग है वो मिनिमम पांच हजार रुपए होनी चाहिए, यानी कि इसके साथ प्रायोरिटी पास भी आपको मिलता है जिससे आप इंटरनेशनल जो है एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको स्पा के विजिट भी आपको जो है क्वार्टरली चार फ्री में मिल जाते हैं। तो ये कार्ड काफी बढ़िया है क्योंकि इसमें ये फीचर के साथ साथ आपको एयर एक्सीडेंट कवर मिलता है एक करोड़ रुपए का और आपको पर्सनल एक्सीडेंट कवर मिलता है दस लाख रुपए का, और कार्ड अगर खो जाता है तो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी आपको मिलती है पचास हजार रुपए की। और अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं और वहां पे कुछ होता है तो ट्रैवल इंश्योरेंस भी आपको up to twelve hundred US dollar तक का मिल जाता है। और भी बहुत सारे फीचर इस कार्ड के साथ आते हैं। तो अगर लाइफ टाइम फ्री कार्ड है ये आपको मिल जाए तो समझ लीजिए भाई साहब मजे हो गए, क्योंकि इसके फीचर बहुत ही जबरदस्त है। अगला जो आठ नंबर पर हमने क्रेडिट कार्ड रखा है ये एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की तरफ से आता है, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का लिट क्रेडिट कार्ड। इस क्रेडिट कार्ड की खास बात यह है कि भैया ये भी लाइफ टाइम फ्री है और अगर बात करें रिवॉर्ड की तो आपको इस पे डोमेस्टिक स्पेंडिंग पे भी रिवॉर्ड मिलते हैं और इंटरनेशनल स्पेंड पर भी रिवॉर्ड मिलते हैं। आप चाहे ऑफलाइन करो पीओएस वगैरह पे या ऑनलाइन करो, अगर आप डोमेस्टिक करते हो तो आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं, अगर आप इंटरनेशनली यूज करते हो, स्पेंड करते हो तो आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। इसके अलावा ये ये भी कहते हैं कि 90 डेज के अंदर आपको तीन टाइम 5% कैशबैक भी मिल जाएगा और क्वार्टरली आपको चार एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस भी मिल जाता है। और फ्यूल सरचार्ज वेवर की बात करें तो वो भी आपको वन परसेंट का मिल जाता है। इतना ही नहीं, इसके साथ आपको अमेजोन प्राइम हो गया, जी फाइव हो गया, कल्ट फिट हो गया, इस तरह के ओ टी टीज के जो है वाउचर भी मिल जाते हैं, यानी कि उनकी मेंबरशिप भी आपको मिल जाती है और भी काफी सारे फीचर इसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो लाइफ टाइम फ्री के हिसाब से ये क्रेडिट कार्ड भी काफी सही है और हाँ, इसका अप्रूवल भी जल्दी ही मिल जाता है। इसके अलावा नाइन नंबर पर जो हमने कार्ड रखा है ये है कोटक बैंक की तरफ से Kotak eight double one dream different credit card. इसके अगर रिवॉर्ड पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे अगर आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो सौ रुपए पे आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं, अदर ट्रांजैक्शन करते हैं तो सौ रुपए पे आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है। एवरी थ्री मंथ में आप चार पीवीआर की टिकट भी इससे ले सकते हैं, एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो भैया लाइफ टाइम फ्री मिलता है और इसकी भाई साहब जो अप्रूवल रेट है ना वो भी काफी ज्यादा तुरंत ही अप्रूव हो जाता है और भी कुछ छोटे मोटे फीचर के साथ मिल जाते हैं। तो ये कार्ड भी लाइफ टाइम फ्री के हिसाब से बहुत ही सही है। अब यहाँ पे मैं जो अगले दो कार्ड बताने वाला हूँ ये आपको एफडी के अगेंस्ट मिलते हैं, लेकिन ये भी लाइफ टाइम फ्री होते हैं। एक है काफी popular one card credit card, ये भी आपको एफडी के अगेंस्ट मिलता है। इसमें दो तरह के कार्ड आते हैं, एक आता है प्लास्टिक पीवीसी कार्ड, एक आता है मेटल कार्ड। अगर आपको प्लास्टिक पीवीसी कार्ड चाहिए तो आपको मिनिमम पांच हजार रुपए की एफडी करवानी पड़ेगी और अगर आपको मेटल कार्ड चाहिए तो मिनिमम पचास हजार रुपए की एफडी करवानी पड़ेगी। अब वैसे ये लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन इसमें जो फीचर है वो कम है, यानी बेनिफिट्स थोड़े कम मिलते हैं क्योंकि इसके रिवॉर्ड पॉइंट थोड़े से हल्के हैं। आपको पचास रुपए खर्च करने पर एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है जिसकी वैल्यू होती है दस पैसा। तो रिवॉर्ड पॉइंट कुछ ज्यादा नहीं है, लेकिन हाँ ये खास बात यह है कि इसमें कोई भी आपका सिबिल स्कोर वगैरह कुछ चेक नहीं करेगा। इजीली आप एफडी कराओ और आपको कार्ड मिल जाएगा और जब आपका सिबिल स्कोर जनरेट हो जाए तो बाद में आपको कोई बड़ा कार्ड भी मिल सकता है। अगला जो क्रेडिट कार्ड है वो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की तरफ से। ये एफडी के अगेंस्ट आपको मिलता है, IDFC first bank wow credit card. तो इसमें भी सिंपल सा फंडा है कि भाई साहब अगर आपका बैंक में अकाउंट है तो दो हज़ार के एफडी पे मिल जाएगा और अकाउंट नहीं है तो करीब पांच हज़ार रुपए के आपको एफडी करानी पड़ेगी और ये कार्ड इजीली आपको मिल जाएगा। डेढ़ सौ रुपये अगर आप स्पेंड करोगे आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट यहाँ पे मिलेगा। फ्यूल सरचार्ज वेवर की बात करें तो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिल जाएगा। पर्सनल एक्सीडेंट कवर भी आपको दो लाख रुपए तक मिल जाएगा। कार्ड खो जाता है तो भैया लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटीज भी आपको पच्चीस हजार रुपए तक के इसमें मिल जाती है। इसके अलावा इसकी एक खास बात यह भी है कि इसके जो आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं वो कभी एक्सपायर नहीं होते, इजी टू रिडम है। इसके अलावा कुछ इनके पार्टनर रेस्टोरेंट है उन पर भी आपको 20% तक डिस्काउंट मिल जाता है और 3000 से ज़्यादा इनके हेल्थ और वेलनेस आउटलेट है वहाँ भी आपको 15% तक का डिस्काउंट मिल जाता है। और भी छोटे मोटे बेनिफिट इस कार्ड के साथ मिलते हैं। तो ये जो वाओ Credit Card है और जो वन कार्ड Credit Card है ये दोनों एफडी पर आपको मिलते हैं, लेकिन वाओ कार्ड में बेनिफिट थोड़े से ज़्यादा मिल जाते हैं। तो ये 11 Credit Card के बारे में मैंने आपको बताया, ये लाइफ टाइम फ्री के हिसाब से बहुत बढ़िया है। अब आगे मैं 5 ऐसे Credit Card आपको बता रहा हूँ, वो भी लाइफ टाइम फ्री है, लेकिन वो रुपए नेटवर्क पे आते हैं, यूपीआई से कनेक्ट करके आप उनको यूज कर सकते हैं। उनके मैं सिर्फ नाम बताऊंगा क्योंकि उन Credit Card के साथ जो रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं वो कुछ खास अच्छे नहीं मिलते, लेकिन हाँ एक बेनिफिट है कि आपको यूपीआई करने पर भी रिवॉर्ड मिल जाता है। सबसे पहला जो कार्ड है वो है कोटक बैंक की तरफ से कोटक का लीग Credit Card, इसको आप ले सकते हैं, ये कार्ड काफी अच्छा है। एक बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से भी आपको मिलता है bank of Baroda easy credit card, ये भी रुपए नेटवर्क पर ही आता है। इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से आता है ICICI bank coral RuPay credit card. एक एक्सिस बैंक की तरफ से आता है, एक्सिस और कीवी का को ब्रांडेड कार्ड है Axis bank Kiwi credit card. Kiwi के आपको ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, वहां से आप इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं। और एक यस बैंक का भी अभी नया नया कार्ड आया है, इसका नाम है Yes bank RuPay credit card, ये भी आपको जो है मिल जाएगा। और ये 5 जो Rupay Credit Card है ये अच्छे Credit Card है, इनको आप ले लीजिए, लाइफ टाइम फ्री है। यूपीआई से कनेक्ट कीजिए, यूपीआई से पेमेंट कीजिए, उन पर आपको रिवॉर्ड मिलता रहेगा। अब जो 4 Credit Card बचे हुए हैं, ये जो 4 Credit Card है वैसे तो इन पर ज्वाइनिंग फीस भी लगती है और एनुअल फीस भी लगती है, लेकिन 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 बैंक्स जो है जो इन कार्ड को प्रोवाइड करती है वो इनके लिए ऑफर निकालती रहती है और मोस्टली ये लाइफ टाइम फ्री में ही आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर इनमें से कोई भी आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है तो आप तुरंत ले लीजिएगा। इसमें 17 नंबर पर जो हमारा कार्ड है ये है भाई साहब इंडसइंड बैंक का लीजेंड Credit Card. आप देखिए ये अगर आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है तो इसके फीचर काफी अच्छे हैं। जैसे इजी डाइनर पर आपको दो हजार रुपए का वाउचर मिल जाता है, जैसे आपको ये कार्ड मिलता है। इसके अलावा आपको अप टू 50% तक का डिस्काउंट मिल जाता है रेस्टोरेंट्स और बार पर। हाँ, और इसके अलावा आपका बर्थडे है, आपकी एनिवर्सरी है, तो वहां भी आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री केक मिल जाएगा कुछ सेलेक्टेड रेस्टोरेंट पर। इसके अलावा रिवॉर्ड पॉइंट की बात कर लेते हैं तो भाई साहब अगर आप वीक डेज पर सौ रुपए स्पेंड करते हैं तो आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है और वीकेंड्स पर अगर आप सौ रुपए स्पेंड करते हैं तो आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट यहाँ पे मिलते हैं। इसके अलावा मूवी टिकट पर इनका बोगो ऑफर चलता है बाय वन गेट वन, और ये आपको एक मंथ में तीन मूवी पर मिल सकता है। इसके साथ ही इस कार्ड के साथ एक ट्रैवल प्लस प्रोग्राम भी चलता है, उसमें आपको काफी तरह के ट्रैवल वाले बेनिफिट भी मिल जाते हैं। तो अगर ये कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री में मिल जाता है तो कार्ड काफी सही है। इसके बाद अगला जो Credit Card है जो अट्ठारहवें नंबर पर मैंने रखा है, ये भी इंडसइंड बैंक की तरफ से आता है, IndusInd bank platinum aura edge card. अब ये कार्ड भी हालांकि ज्वाइनिंग फीस के साथ आता है और एनुअल फीस भी इस पे लगती है, लेकिन मोस्टली ये भी लाइफ टाइम फ्री मिलता है। ये कार्ड अगर आपको लाइफ टाइम फ्री मिलता है तो यहाँ पे आपको सेविंग पॉइंट मिल जाते हैं अलग अलग कैटेगरीज में। जब आप स्पेंड करते हैं तो चार सेविंग पॉइंट मिलते हैं, कुछ कैटेगरी में दो सेविंग पॉइंट मिलते हैं और कुछ कैटेगरी में ज़ीरो पॉइंट फाइव जो है पॉइंट आपको सेविंग पॉइंट मिल जाते हैं। इसके अलावा ट्रैवल बेनिफिट काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपका बैगेज लॉस्ट हो जाता है, खो जाता है, तो आपको एक लाख रुपए तक का कवर मिलता है। और यहाँ पे अगर बैग डिले हो जाता है तो पच्चीस हज़ार तक का मिलता है, पासपोर्ट खो जाता है पचास हज़ार तक का मिलता है, और अगर आपका एयर टिकट खो जाता है तो पच्चीस हज़ार रुपये तक का आपको यहाँ पे जो है कवर मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहीं पर अगर आपको एयर एक्सीडेंट की बात करें तो वो भी 25 लाख रुपए तक का कवर मिल जाता है और एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिलता है। इसके अलावा छोटे मोटे बेनिफिट और भी इस कार्ड के साथ आते हैं। तो अगर लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है तो ये कार्ड भी आप ले सकते हैं। अगला जो कार्ड है जो मैंने 90 नंबर पर रखा है, ये आता है एच डी एफ सी बैंक की तरफ से, H D F C Millennia credit card. ये कार्ड काफी पॉपुलर है, हालांकि इस पे ज्वाइनिंग फीस वगैरह लगती है, लेकिन मोस्टली ये लाइफ टाइम फ्री मिलता है। इस पे अगर बात करें तो यहाँ पे अगर देखिए रिवॉर्ड पॉइंट की बात करते हैं सबसे पहले, अगर आप दो हजार रुपए से ज्यादा का ऑनलाइन स्पेंड करते हैं तो वहां पर आपको जो है ढाई परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है, टू पॉइंट फाइव परसेंट। वहीं अगर आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करते हैं तो आपको फाइव परसेंट का जो है कैशबैक देखने को मिलता है। और इसके अलावा अगर पेज ऐप ऐप से आप होटल या फ्लाइट बुक करते हैं तो वहां भी आपको पांच परसेंट का जो है कैशबैक देखने को मिलता है। इसके अलावा अदर कोई भी ट्रांजैक्शन आप करते हैं तो भी आपको वन परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा फ्यूल सरचार्ज वेवर भी आपको वन परसेंट का मिल जाता है। और अगर डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस की बात करें तो एक साल में आप आठ बार डोमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस कर सकते हैं। और भी छोटे मोटे बेनिफिट इसके साथ आते हैं। काफी पॉपुलर कार्ड है, अगर लाइफ टाइम फ्री ऑफर में आपको मिलता है तो बहुत बढ़िया है। अगला जो कार्ड है जो मैंने ट्वेंटी नंबर पर रखा है, ये एक्सिस बैंक की तरफ से आता है, Axis bank my zone credit card. काफी पॉपुलर है और ये भी वैसे ज्वाइनिंग फीस के साथ आता है, लेकिन mostly lifetime free offer में मिलता ही रहता है। इसको अगर आप ले लेते हैं तो भाई साहब आप वीकेंड्स पे अगर दो सौ रुपए स्पेंड करेंगे तो आपको ट्वेंटी रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, और अगर अदर डेज में इसको यूज करेंगे तो आपको दो सौ रुपए स्पेंड करने पर चार रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। साथ में फ्यूल सरचार्ज वेवर भी मिलता है, इसके साथ एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस भी मिल जाते हैं। और अगर कोई मूवी टिकट इससे बुक करते हैं तो भी ट्वेंटी फाइव परसेंट का आपको जो है कैशबैक देखने को मिलता है। तो ये जितने भी मैंने कार्ड बताए टोटल ट्वेंटी कार्ड्स है अलग अलग कैटेगरी में, कोई एफडी पे मिलेगा, कोई आपको ऑफर के साथ मिलेगा, कोई कंप्लीटली आपको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। सबके जो मेन मेन फीचर थे वो मैंने आपको बता दिए। अगर आपको कोई भी कार्ड पसंद है तो आप उसकी डिटेल वीडियो भी मेरे ही चैनल पर देख सकते हैं। इसमें आपको मैंने एक एक कार्ड की डिटेल के बारे में बताया है कि कौन कौन से फीचर्स को डिटेल में मिलेंगे, क्या चार्ज है, क्या फीस है, सब कुछ बताया है। बाकी आपका फेवरेट कार्ड कौन सा है, या आप इनमें से कौन सा कार्ड ऑलरेडी यूज कर रहे हो, या कौन सा कार्ड आप अप्लाई करने वाले हो, वो कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। कोई और सवाल पूछना है किसी भी कार्ड के रिगार्डिंग, वो भी आप कमेंट सेक्शन में सवाल पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह की वीडियोज मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।